हमारे घर की रसोई में लहसुन का इस्तेमाल खूब किया जाता है। यह न सिर्फ हमारे खाने के स्वाद को बढ़ाता है, बल्कि लहसुन औषधीय गुणों से भरपूर एक जड़ी बूटी भी है। इसकी महक तीखी होती है, इसलिए बहुत से लोग लहसुन खाने से कतराते भी हैं। खासतौर पर महिलाएँ लहसुन को अवॉइड करती हैं, लेकिन यदि वह इसके सेवन के फायदे जान जाएँ, तो लहसुन खाना पसंद करने लगेंगी। लहसुन न केवल मेटाबॉलिज्म में सुधार करता है, बल्कि वजन घटाने और दिल को स्वस्थ रखने में भी काम आता है। इतना ही नहीं, महिलाओं से जुड़ी कई बीमारियों में तो यह रामबाण इलाज है। local18 से बातचीत में आयुर्वेदिक डॉक्टर अंकित अग्रवाल कहते हैं कि आयुर्वेद में इस्तेमाल होने वाली बहुत सी औषधि हमारे घर की रसोई से ही शुरू होती हैं, जिनमें से एक लहसुन भी है। लहसुन वात को कंट्रोल करने में बेहद लाभकारी है। वहीं बात महिलाओं की कर ली जाए तो लहसुन में एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं, जो महिलाओं में पीसीओडी की समस्या को ठीक करने में सहायक होता है। लहसुन में मौजूद इम्यूनोमॉड्यूलेटरी पीसीओडी को बैलेंस करने में मदद करता है और वेट लॉस करने में भी सहायक है। महिलाएँ काम करते करते यदि शरीर में कमजोरी महसूस करती हैं या बहुत जल्दी थकान महसूस करती हैं, तो इसका मतलब है कि उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो चुकी है। ऐसे में महिलाओं को लहसुन का सेवन करना चाहिए, क्योंकि लहसुन रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने का रामबाण नुस्खा है।
नमस्कार, मैं वैद्य अंकित अग्रवाल, मैं एक आयुर्वेदा और पंचकर्मा एक्सपर्ट हूँ। तुलसी आयुर्वेदा में हम प्रैक्टिस कर रहे हैं। जैसे कि अभी क्वेश्चन पूछा है कि लहसुन के बारे में, हमेशा आयुर्वेद में ये बोला गया है कि कोई भी औषध जब हम इस्तेमाल करते हैं तो वो हमारी किचन से ही स्टार्ट होती है। अगर हमें किसी बीमारी को ठीक करना है तो हमारी किचन से बेटर और कोई चीज़ नहीं है। तो लहसुन एक ऐसी चीज़ है जो ये बताया गया कि वात को कंट्रोल करने में सबसे अच्छी चीज़ है। अगर वात को आप बैलेंस करते हैं तो शरीर के अंदर जितनी रूक्षता आती है, रूख खरता आती है, जो भी बीमारियां होती हैं उसको ठीक करता है। अब जैसे अगर हम फीमेल में बात करें तो आजकल फीमेल में पीसीओडी की कंडीशन बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। पीसीओडी में अब लहसुन के अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी एंजाइम्स रहते हैं, उसके अंदर काफ़ी सारे इम्यूनोमॉड्यूलेटर्स होते हैं जो उसको बैलेंस करने में काफ़ी हेल्प करते हैं, वेट को रिड्यूस करने में काफ़ी हेल्प करते हैं। उसके अंदर ऐसे थर्मोजेनिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं जिसकी वजह से वो हीट जनरेट करके वात को भी बैलेंस करता है, प्लस वेट को भी कम करने में काफ़ी हेल्प करता है। सबसे सिंपल तरीका है कि आपको लहसुन दो कली डेली लेनी है, सुबह खाली पेट आप इसको हल्के गुनगुने पानी से डेली अगर सेवन करते हैं तो बहुत अच्छा है। उत्तराखंड में तो जो पहाड़ी लहसुन जो होता है, गोल लहसुन आता है, अगर आप उसका इस्तेमाल करते हैं तो वो और अच्छा और फ़ायदेमंद बताया गया है और कोलेस्ट्रॉल को बैलेंस करने में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहता है वो। सबसे पहला तो लहसुन कोलेस्ट्रॉल को बैलेंस करने में सबसे अच्छा है।
सेकेंड, इंसुलिन लेवल को कंट्रोल करने में अच्छा है। अगर किसी को डायबिटिक कोई कंडीशन है तो उसमें ज़रूर लेना चाहिए। अगर घुटनों में दर्द बहुत ज़्यादा है उस कंडीशन में बहुत अच्छा रहता है। फीमेल्स के लिए लहसुन बहुत अच्छा रहता है, उनको तो कंपलसरी लेना ही चाहिए। जैसे उनको ज़्यादातर घुटनों की बीमारियां होती हैं, उसमें हार्मोनल इम्बैलेंस होते हैं, उसमें पीसीओडी की कंडीशन है, वेट गेन होता है। ज़्यादातर देखा जाता है कि कंसीव करने के बाद वेट गेन एकदम से इंक्रीज़ होता है, तो वहाँ पे भी लहसुन हेल्प करता है। और इनफर्टिलिटी के केसेस जैसे आजकल बढ़ रहे हैं, उसको कंट्रोल करने में बहुत हेल्प। जैसा मैंने आपको बताया कि इसके अंदर थर्मोजेनिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं, अपनी हीट होती है इसके अंदर, ऊष्मा होती है जो नेचुरल फॉर्म में रहती है। तो अगर हम इसको तेल के साथ पकाकर, जो तेल हम जैसे हम सरसों का तेल लेते हैं, तो सरसों का तेल भी पित्त को बढ़ाने वाला होता है, थोड़ी गर्मी होती है उसके अंदर, ऊष्म नेचर का होता है वो, जो तासीर में गर्म है, अगर उसके साथ पका के लेते हैं तो जितना भी कफ जमा होता है, छाती में होता है, कहीं पे दर्द है, वात को कम करना है, तो उसके लिए बहुत अच्छा काम करते, करता है ये। बहुत समय से इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, बहुत अच्छा इसके रिजल्ट है, बहुत सारी मेडिसिन भी अवेलेबल है। अब तो इतनी सारी स्टडीज़ भी इसमें हो गई है जहाँ पे लहसुन के गुण के बारे में बार बार बताया जाता है।